हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का Mission One Way चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे B.Ed 2nd year में असेसमेंट फॉर लर्निंग पेपर में बात करेंगे। आज हम लोग का टॉपिक है जिसका नाम है सांख्यिकी, जिसको हम लोग इंग्लिश में Statistics कहते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो एग्जाम में पूछता है। सांख्यिकी क्या होता है, इसका अर्थ, परिभाषा, उपयोगिता, इनकी क्या सीमाएँ होती है और इनकी क्या विशेषता है, और लास्ट में इसका हम लोग निष्कर्ष को देखेंगे। तो ये टॉपिक से अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है तो आप लोग वीडियो को ज़रूर देखें, जहां आप लोगों को बहुत ही आसान भाषा में अच्छे नोट्स के साथ आप लोग को बताया गया है। तो आइए शुरू करते हैं। Statistics आज हम लोग का टॉपिक है B.Ed 2nd year में अधिगम के लिए आकलन पेपर का है, ठीक है। जिन लोगों को B.Ed 2nd year का नोट्स चाहिए तो आप लोग इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। ये व्हाट्सअप नंबर है जहां आप लोगों को B.Ed 2nd year का नोट्स मिलेगा, ठीक है। तो आज हम लोग का टॉपिक है सांख्यिकी यानी Statistics. सबसे पहले इसका हम रूपरेखा बनाते हैं। रूपरेखा में उन पॉइंट को डालेंगे जहाँ जिससे जो क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग सांख्यिकी का अर्थ एवं परिभाषा लिखें, इनकी क्या उपयोगिता होती है, सांख्यिकी का क्या उपयोग है, ठीक है, सांख्यिकी की क्या सीमाएं होती है, सांख्यिकी की विशेषताएं, और लास्ट में हम इसका निष्कर्ष को देखेंगे। सांख्यिकी Statistics का प्रयोग अधिकतर मैथ में किया जाता है, यानी गणित में किया जाता है, जहाँ पे हम लोग माध्य, माध्यिका और बहुलक निकालने में करते हैं। इसका हम टॉपिक का वीडियो बना चुके हैं, आप लोग वहाँ पे देख सकते हैं कि माध्य, माध्यिका और बहुलक कैसे निकाला जाता है। उसी से संबंधित ये थ्योरेटिकल एक टॉपिक है जिसका नाम है Statistics यानी सांख्यिकी कहते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग इसका अर्थ समझेंगे कि सांख्यिकी होता क्या है। मीनिंग ऑफ Statistics यानी कि सांख्यिकी का अर्थ क्या होता है। तो सांख्यिकी गणित की वो शाखा है जिसके द्वारा संख्यात्मक आंकड़ों का, यानी कि सांख्यिकी यानी Statistics एक क्या होता है, गणित की एक शाखा है जिसके द्वारा हम संख्यात्मक संख्यात्मक आंकड़ों का संकलन, विवेचन, विश्लेषण और व्याख्या की जाती है। यहाँ पे करते हैं कि क्वेश्चन डाटा बेसिस क्वेश्चन आता है जिसमें हम लोग उसका क्या निकालते हैं, Statistics के माध्यम से उसका परिमाण निकालते हैं। तो यहाँ पे संख्यात्मक आंकड़ों का संकलन रहता है जिसके द्वारा हम लोग माध्य, माध्यिका और बहुलक निकालते हैं, उसी को हम लोग Statistics कहते हैं। तो Statistics गणित की वह शाखा है जिसके द्वारा संख्यात्मक आंकड़ों का संकलन, विवेचन, विश्लेषण तथा व्याख्या की जाती है, उसे हम लोग सांख्यिकी कहते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि जहाँ आंकड़ों का संग्रहण, प्रदर्शन, वर्गीकरण तथा उनके गुणों का आकलन का अध्ययन किया जाता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, सांख्यिकी कहते हैं। यानी सांख्यिकी गणित की वो शाखा है जिसके द्वारा आंकड़ों का हम लोग अध्ययन करते हैं, ठीक है, उसका संग्रहण करते हैं, प्रदर्शन करते हैं, वर्गीकरण करते हैं, तो वहाँ पे हम लोग सांख्यिकी का प्रयोग करते हैं, Statistics का प्रयोग करते हैं।
आगे देखते हैं, सांख्यिकी में गणितीय सिद्धांतों के बारे में बताया जाता है। सांख्यिकी में हम लोग गणितीय सिद्धांतों के बारे में बताते हैं, जैसे माध्य, माध्यिका, बहुलक, मीन, मीडियन, मोड निकाला जाता है। परिमाणात्मक तथ्यों यानी क्वांटिटिव फैक्ट्स की व्याख्या की जाती है। यहाँ पे परिमाणात्मक तथ्य का मतलब हुआ कि डाटा बेसिस क्वेश्चन रहता है, जिसके द्वारा हम लोग माध्य निकालते हैं। आप लोग क्लास टेंथ में पढ़े होंगे कि माध्य, माध्यिका, बहुलक कैसे निकालते हैं। तो इस प्रकार जो है Statistics जो होती है वो एक क्या होती है, क्वांटिटिव फैक्ट्स होती है, जो एक डाटा बेसिस क्वेश्चन के माध्यम से हम लोग उसका Statistics निकालते हैं। अतः जिस शाखा के अंतर्गत गणितीय सांख्यिकी के आंकड़ों का अध्ययन किया जाता है उसे हम लोग सांख्यिकी कहते हैं। आप लोग इसको याद रखिएगा कि सांख्यिकी का मतलब हुआ कि सांख्यिकी गणित की वो शाखा होती है जिसके द्वारा हम लोग आंकड़ों का यानी संख्यात्मक आंकड़ों का अध्ययन करते हैं, उसे हम लोग सांख्यिकी कहते हैं। याद हो जाएगा इसका अर्थ, सांख्यिकी गणित की वो शाखा है जिसके द्वारा हम लोग संख्यात्मक आंकड़ों का अध्ययन करते हैं, उसे हम लोग सांख्यिकी कहते हैं। ठीक है, बहुत ही आसान भाषा में बनाया है इसको, तो याद हो जाएगा तुरंत। चलिए इसकी हम हम परिभाषा देखते हैं। कुछ मनोवैज्ञानिकों ने इसकी परिभाषा दी थी। इसका एक परिभाषा है जिसका नाम है फर्गूसन और टोकेन के अनुसार, जिन्होंने कहा था कि सांख्यिकी वैज्ञानिक कार्यविधि की एक शाखा है जहां प्रयोगों तथा सर्वे का संचालन तथा आंकड़ों का संग्रहण, वर्गीकरण, वर्णन तथा व्याख्या की जाती है, उसे हम लोग सांख्यिकी कहते हैं। ये परिभाषा है जहां संग्रहण, वर्गीकरण, वर्णन और व्याख्या की जाती है, उसे हम लोग सांख्यिकी कहते हैं, यानी परिभाषा दिया था। ठीक है, चलिए एक परिभाषा आप लोग को B.Ed में लिखना जरूरी है। नेक्स्ट है सांख्यिकी की उपयोगिता, यूजेस ऑफ Statistics. सांख्यिकी की क्या उपयोगिता होती है? मनोविज्ञान तथा शिक्षा के क्षेत्र में सांख्यिकी की, की उपयोगिता निम्नलिखित है। यानी कि अगर हम देखा जाए कि मनोविज्ञान यानी साइकोलॉजी में Statistics का क्या उपयोग है, इसको हम लोग समझते हैं कि मनोविज्ञान के क्षेत्र में सांख्यिकी का क्या उपयोग है। ठीक है, सबसे पहला है कि सांख्यिकी के द्वारा आंकड़ों के परिमा परिणाम को सुव्यवस्थित करने, क्रमबद्ध करने तथा विश्लेषण करने में मदद करता करता है। सांख्यिकी के द्वारा जो आंकड़ों का जो परिणाम होता है उसको सुव्यवस्थित करने यानी एक व्यवस्था में लाने के लिए, क्रमबद्ध बनाए रखने के लिए, विश्लेषण करने में उन्हें क्या मिलता है, मदद मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट दूसरा नंबर उपयोगिता है कि सांख्यिकी आंकड़ों को सरल एवं स्पष्ट बनाती है। जो आंकड़ा आपका दिया रहता है उसको वो क्या बोलना बनाता है, सरल और स्पष्ट बनाता है सांख्यिकी। ठीक है, तीसरा नंबर में है सांख्यिकी शोधकर्ता को आंकड़ों से सामान्य निष्कर्ष पर पहुंचने में मदद करता है। ये सांख्यिकी जो होती है वो जो भी शोधकर्ता होती है, जिस जिस पे हम लोग जो शोध करता है सांख्यिकी पे, ठीक है, तो वो आंकड़ों को क्या करता है, सामान्य से निष्कर्ष पर पहुंचने में उन्हें मदद करता है। ये सांख्यिकी की उपयोगिता है। नेक्स्ट उपयोगिता है कि सांख्यिकी के द्वारा आंकड़ों के मध्य सहसंबंध स्पष्ट किया जाता है। सहसंबंध का मतलब हुआ कि जब हम लोग सांख्यिकी के द्वारा माध्य, माध्यिका और बहुलक निकालते हैं तो तीनों में एक रिलेशन बनाने में वो क्या करता है, मदद करता है। जैसे माध्य, माध्यिका और बहुलक तीनों में क्या बनाता है, एक रिलेशन बनाता है, सहसंबंध बनाने में मदद करता है कौन, सांख्यिकी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पांचवा नंबर में है कि सांख्यिकी मनोविज्ञान तथा शिक्षा के क्षेत्र में होने वाले जटिल एवं उलझन उत्पन्न करने वाली घटनाओं को विश्लेषित करने में मदद करता है। अगर हम लोग देखा जाए कि सांख्यिकी जो होती है मनोविज्ञान तथा शिक्षा के क्षेत्र में, ठीक है, जो भी उलझनें उत्पन्न होती है, जटिल समस्याएं उत्पन्न होती है, उस सभी घटनाओं को वो सुलझाने में क्या करता है, मदद करता है। नेक्स्ट है सांख्यिकी शोधकर्ताओं को आंकड़ों से एक निश्चित एवं ठोस क्रियाविधि अपनाने में में विवश करती है। सांख्यिकी जो होती है आंकड़ों को एक निश्चित एवं ठोस क्रियाविधि अपनाने में उन्हें क्या करती है, मदद करती है, ठीक है। उसके बाद अब हम लोग आगे बढ़ते हैं सांख्यिकी की सीमाएं, लिमिटेशन ऑफ Statistics. सांख्यिकी की कहाँ तक सीमाएं होती है उसको हम लोग समझते हैं। सांख्यिकी की कुछ परिसीमाएं यानी लिमिटेशन निम्नलिखित है। पहला नंबर में है कि सांख्यिकी हमें आंकड़ों को अवस्थाओं के बारे में ही मात्र पता चलता है, इसका कोई अर्थ कुछ सूचनाएं नहीं मिलती है। मतलब ये रहा कि सांख्यिकी जो होती है वो आंकड़ों की अवस्थाओं के बारे में बताता है, इसके द्वारा हम किसी का अर्थ सूचनाएं नहीं मिल सकती है, ठीक है। तो इसका यहाँ तक ये लिमिटेशन है, सीमाएं हैं। दूसरा नंबर में है कि सांख्यिकी विधियों के द्वारा निकाले गए निष्कर्ष कई बार वास्तविकता से पर अलग प्रतीत होता है। यानी सांख्यिकी के द्वारा अगर हम लोग निकालें तो जो निष्कर्ष निकलता है वो वास्तविकता से कभी-कभी अलग हो जाता है, तो यहाँ पे उनकी वो बाउंडेशन बन जाता है, यानी सीमाएं बन जाती है, जहाँ बच्चों को क्या उत्पन्न हो जाता है, भ्रम पैदा हो, उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। तीसरा नंबर में सांख्यिकी का प्रयोग आम आदमी नहीं समझ सकता है, इन्हें विशेषताओं द्वारा ही इसका प्रयोग समझा जाता है। यानी सांख्यिकी का प्रयोग जो है एक आम आदमी नहीं समझ सकता है, ये, ये जो सांख्यिकी को समझता है, जो उनके, उनके डाटा को बनाया होगा वही वो समझ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट चौथा नंबर में है आंकड़ों के गलत प्रस्तुतिकरण से सांख्यिकी का दुर्व्यवहार किया जा सकता है। यदि अगर आंकड़ा ही गलत रहे तो सांख्यिकी का जो है दुर्व्यवहार यानी कि उसका जो परिमाण है, उसका जो परिणाम है वो क्या रहेगा, वो दुर्व्यवहार रहेगा, यानी गलत निकल जाएगा, ठीक है। पांचवा नंबर में सांख्यिकी के नियम सार्वभौमिक सत्य नहीं होते, इन्हें केवल औसत रूप में ही सत्य माना जाता है। सर्वभौ यानी कि सांख्यिकी का जो भी आंसर आता है, जो भी इनका जो आंसर आएगा वो सार्वभौमिक रूप से सत्य नहीं होता है, क्योंकि अभी हम बताएँ कि वो वास्तविक नहीं होता है, वास्तविकता से अलग होता है। तो यहाँ पे क्या होता है, औसत मान के जो है उसको सत्य बना के उन्हें प्रदर्शित किया जाता है, तो औसत मान के यहाँ पे किया जाता है, तो ये भी एक बाउंडेशन है।
नेक्स्ट है कि सांख्यिकी के बारे में सामान्यकरण किया जा किया जाता है, इस तरह किया गया सामान्यकरण वैध नहीं होता है। जब हम सामान्य यानी कि अगर सांख्यिकी का अगर बारे में बताएं तो इसका जो निष्कर्ष निकलता है वो सामान्यकरण होता है, ये वैध नहीं होता है, ठीक है। तो इस कारण से इसे हम लोग वैध नहीं कर सकते, ये वैलिड नहीं होता है, इसे हम लोग औसत रूप से सत्य मान सकते हैं। नेक्स्ट सातवां नंबर में है कि सांख्यिकी के में आवश्यकता आंकड़ों के अभाव में ही तुलना कर सकते हैं। यदि भ्रमात्मक सूचक की प्राप्ति होती है तो निष्कर्ष पर नहीं पहुंचा जा सकता है। यानी अगर हम बात करें सांख्यिकी में आवश्यकता आंकड़ों का अभाव होता है, जहां बच्चों को भ्रमात्मक सूचक उत्पन्न होता है और निष्कर्ष पर पहुंचने में कठिनाई उत्पन्न होती है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं सांख्यिकी की विशेषताएं, कि सांख्यिकी की क्या क्या विशेषता है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Statistics. सांख्यिकी की विशेषताएं निम्नलिखित हैं, ठीक है। पहला नंबर विशेषता है कि सांख्यिकी में तथ्यों का समूह होता है। सांख्यिकी जो होती है वो क्या होती है, तथ्यों का क्या होता है, समूह होता है, यानी डाटा का वो कलेक्शन होता है, ठीक है। दूसरा नंबर में सांख्यिकी में संख्याओं को व्यक्त किया जाता है। सांख्यिकी में संख्याओं को हम लोग व्यक्त करते हैं, ठीक है। जैसे डाटा रहता है तो संख्याओं में व्यक्त रहता है। नेक्स्ट है कि आंकड़े परस्पर एक दूसरे से संबंधित किए जाने योग्य होने चाहिए। जब आंकड़े आप एक दूसरे से से जो है संबंधित होती है, एक दूसरे से संबंधित है तो उससे योग संबंधित किए जाने योग्य होने चाहिए। चौथा नंबर विशेषता है सांख्यिकी की गणना द्वारा संख्या को एकत्रित किया जाता है। जब हम सांख्यिकी की गणना करते हैं तो हम लोग संख्या को क्या करते हैं, एकत्रित करते हैं, जमा करते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक हम लोग सांख्यिकी की विशेषताएं देखें, सांख्यिकी का अर्थ, सांख्यिकी की परिभाषाएं, इनकी उपयोगिता, सीमाएं, विशेषताएं, इन सभी पॉइंट को देखे हैं, ठीक है। लास्ट में इसका हम लोग निष्कर्ष को देखते हैं। कंक्लूजन, अतः हम कह सकते हैं कि संख्या की संख्याओं के आंकड़ों का संकलन, विवेचन, विश्लेषण एवं व्याख्या की जाती है, जिसके द्वारा हमें प्राप्त आंकड़ों के परिणाम को सुव्यवस्थित क्रमबद्ध विश्लेषण करने में हमें क्या मिलता है, मदद मिलता है। तो ये हम लोग लास्ट में इसका निष्कर्ष देखें संख्या की यानी Statistics. उम्मीद करते हैं आप लोगों को संख्या की समझ में आ गया। वीडियो अच्छा लग रहा है सभी B.Ed के दोस्तों तो अधिक से अधिक शेयर करें ताकि उन लोगों को भी लाभ पहुँचे। ठीक है दोस्तों, फिर हम लोग नए टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।